नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे दिल्ली विधानसभा चुनाव की ओपिनियन पोल के बारे में, किस पार्टी को कितनी सीटें जा सकती है। हालांकि ये बात तो तय मानी जा रही है कि आम आदमी पार्टी की सरकार फिर से आने वाली है, दिल्ली में आम आदमी पार्टी वापसी करने वाली है। लेकिन क्या कहता है ओपिनियन पोल, क्या BJP यहाँ पे कोई टक्कर दे पाएगी या कांग्रेस फिर से वापसी कर पाएगी, तो इसको जानेंगे। बने रहिए हमारे साथ दोस्तों। अगर जो आप चाहते हैं दिल्ली चुनाव के पल पल की अपडेट आपको तुरंत मिलती रहे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन क्लिक करना मत भूलिएगा। हम बता दें दिल्ली में विधानसभा चुनाव आठ फरवरी को होने हैं, जहां पे नतीजों की बात करें तो ग्यारह फरवरी को नतीजे आने हैं। लेकिन नतीजों से पहले ओपिनियन पोल जानने के किसको मन नहीं होता। लेकिन बात करें दो प्रकार से हम ओपिनियन पोल बताएंगे। एक तो ओपिनियन पोल जो जनता का ओपिनियन पोल है उसको बताएंगे, एक तो हम सट्टा बाजार का ओपिनियन पोल क्या कहता है, दोनों जगहों पे किस पार्टी को पूर्ण बहुमत मिल रही है इसको हम देखेंगे। लेकिन उससे पहले Kejriwal की बात करें तो Kejriwal के पार्टी के जो बड़े चेहरे थे, पंद्रह मौजूदा विधायक, उनको टिकट काट दिए, जिसमें सबसे बड़ा नाम निकल के आया अलका लांबा का। लेकिन बात करें अलका लांबा चांदनी चौक से विधायक थी, फिर से अलका लांबा चांदनी चौक से ही चुनाव लड़ रही हैं, लेकिन वो अब कांग्रेस पार्टी में शामिल हो गई हैं और कांग्रेस से चुनाव लड़ेंगी। तो ये सारी चीज़ें निकल के आ रही हैं। वहीं BJP बार बार बोल रही है कि हम चालीस से पैंतालीस सीटें जीतेंगे। दिल्ली के BJP मनो अध्यक्ष मनोज तिवारी बात करें, उन्होंने दावा किया कि लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस में BJP को छप्पन परसेंट वोट मिला था, जिस हिसाब से हम इस बार चालीस से पैंतालीस सीटें जीतेंगे। ये बात अलग है, लोकसभा चुनाव में BJP को सात की सातों सीटों पर जीत मिली थी। वहीं बात कर लेते हैं दो हज़ार पंद्रह के चुनाव की, तो आम आदमी पार्टी ने सत्तर में से सड़सठ सीटें जीती थी। वहीं कांग्रेस के खाता भी नहीं खुला था और BJP के खाते में कुल तीन सीटें आई थी। आइए इस बार क्या कहता है ओपिनियन पोल, उसके हिसाब से बात कर लेते हैं किस पार्टी की सरकार दिल्ली में बन सकती है। सबसे पहले बात करें वोटिंग परसेंटेज के हिसाब से, जो जनता का सर्वे है उसमें आम आदमी पार्टी को तिरपन परसेंट, BJP को छब्बीस परसेंट, कांग्रेस को पाँच परसेंट वोटिंग परसेंटेज जाता हुआ दिख रहा है। वहीं बात करें अगर जो इन वोटिंग परसेंटेज को सीटों में कन्वर्ट करें तो जनता का जो ओपिनियन पोल है वो कहता है कि आम आदमी पार्टी को उनसठ सीटें, BJP को आठ सीटें, कांग्रेस को तीन से चार सीटें मिल सकती हैं। अब आइए जान लेते हैं क्या कहता है सट्टा बाजार का ओपिनियन पोल। सट्टा बाजार के हिसाब से किस पार्टी की सरकार दिल्ली में आ सकती है। तो बात करें सट्टा बाजार के हिसाब से तो आम आदमी पार्टी के खाते में जहां पे बात करें सबसे ज़्यादा सीटें सैंतालीस से उनचास सीटें जा सकती हैं। दिल्ली की बात करें सत्तर विधानसभा सीटें हैं जहां पर छत्तीस सीटों पर सरकार बन जाती है। तो यहाँ पे बात करें आम आदमी पार्टी सैंतालीस से उनचास सीटें जीत रही, यानी कि आम आदमी पार्टी फिर से दिल्ली में सरकार बना सकती है और अरविंद Kejriwal दिल्ली के मुख्यमंत्री बन सकते हैं। वहीं BJP की बात करें अट्ठारह से बीस सीटें BJP के खाते में जाती हुई दिख रही हैं। अगर जो हम देखें कांग्रेस की, तो कांग्रेस यहाँ पे थोड़ा सा खुश नजर आएगी, क्योंकि बात करें दो हज़ार पंद्रह में कांग्रेस का जहाँ खाता भी नहीं खुला था, इस बार चार से पाँच सीटें कांग्रेस के खाते में जाती हुई दिख रही है। हालांकि ये आंकड़े बाद में परिवर्तित भी हो सकते हैं। फाइनल जो ओपिनियन पोल मेरा आने वाला है वो चुनाव से दो दिन पहले आएगा। और साथ में नतीजों की बात करें, नतीजे जो आएंगे वो ग्यारह फरवरी को आएगा। और जो नतीजों से पहले एक दिन पहले जो ओपिनियन पोल आएगा वो भी हमारा फाइनल ओपिनियन पोल होने वाला है। तो इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लिए बने रहिए हमारे साथ पर्पल दिल्ली चुनाव के अपडेट जानने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।